दोस्तों, शायद आप में से काफी लोगों ने डंकी मूवी देखी होगी, नहीं देखी होगी तो सुने तो जरूर होंगे, क्योंकि आज के वक्त में भारतीय यूएस में थर्ड लार्जेस्ट इलीगल इमिग्रेंट्स हैं। अब दोस्तों, इंडिया से बहुत सारे भारी संख्या में इलीगल इमिग्रेंट्स यूएस जाते हैं। एक वीडियो ऐसा ही ट्विटर पे शेयर किया जाता है जिसको Elon Musk वापस रीट्वीट करते हैं और शेयर करते हुए कहते हैं कि ये जो भारतीय जिनको कोसा जा रहा था कि देखो ये सब डंकी रूट, जो मूवी है donkey route, उसी से इंस्पायर्ड, तो वो donkey route लेके जो यूएस जा रहे हैं उनको कॉर्नर करने का प्रयास किया गया था। तो Elon Musk ने कहा कि उनकी गलती नहीं है, गलती हमारी है, दोष हमारा है। हम जिस प्रकार का फाइनेंशियल इंसेंटिव्स इमिग्रेंट्स को दे रहे हैं California में, New York में, पृथ्वी के अधिकतम लोग वहां पर रहना चाहेंगे उसके बाद। अब दोस्तों, जानने वाली बात यहां पर यह है कि आखिरकार ऐसा क्या हो रहा है California में, New York में, जिस वजह से इस भारी संख्या में इलीगल immigration हो रहा है। दोस्तों, जो भारतीय वहां जा रहे हैं और बाकी दुनिया के भी लोग जो वहां जाना चाह रहे हैं, वो बड़ी दुर्गम परिस्थितियों से गुजर के जान की बाजी लगा के भी यूएस जाने को तैयार हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं आखिरकार ऐसा California, New York में क्या हो रहा है, क्यों ये इंसेंटिव्स हैं, इसके पीछे क्या कोई भारत जैसा ही वोट बैंक पॉलिटिक्स है, तो उस पर भी आइए जरा नजर डालते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े दोस्तों, आपके लिए हम अभ्यर्थी से अधिकारी तक का सफर आसान करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जो अभ्यर्थी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हैं, आप अधिकारी बन सकें इसके लिए आपके लिए हम UPSC CSE का सब्सक्रिप्शन लाए हैं केवल चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। ये ऑफर केवल 12 सितंबर तक है, तो मेक श्योर आप इसका फायदा उठा रहे हैं, क्योंकि इस कीमत पे आपको कंप्लीट जीएस का कोर्स मिलेगा, सीसैट का कोर्स मिलेगा, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज मिलेगी, mains test series with evaluation मिलेगा। दोस्तों, एक बार आपने ये सब्सक्रिप्शन ले लिया तो फिर आप जो बैच देखना चाहें अनअकैडमी में UPSC CSE कैटेगरी में सब कुछ आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा। आप हिंदी में देखिए, इंग्लिश में देखिए, इंग्लिश में देखिए, एक फैकल्टी से समझ नहीं आ रहा दूसरी फैकल्टी से देखिए, ये सब आपको मिल रहा है केवल चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। मार्केट में जाएंगे इस कीमत पे आप देख लीजिए, केवल मेंस की टेस्ट सीरीज शायद आपको मिलेगी। उस कीमत पे आपको हम सब कुछ दे रहे हैं जिसके द्वारा आप UPSC CSE क्लियर कर पाएंगे। तो जल्दी से जाएं, नीचे लिंक है, एनरोल कर लें, सब्सक्राइब करें, use the code KC ten for maximum discount. तो न्यूज में क्या है दोस्तों, न्यूज में है Elon Musk. दोस्तों, Elon Musk ने कुछ कंसर्न्स रेज किए हैं जिस प्रकार से यूएस में अनडॉक्यूमेंट इलीगल इमिग्रेंट तेजी से एंटर कर रहे हैं। दोस्तों, ऐसा ही एक वीडियो आता है जिसमें इंडियन सिटीजन्स हो दिखाए जाते हैं, बाकी नागरिक भी होते हैं, लेकिन इसमें अधिकतम लोग भारतीय नागरिक होते हैं जो donkey route के माध्यम से यूएस एंटर कर रहे थे। टेस्ला सीईओ वैसे तो बहुत बड़े सपोर्टर हैं immigration के, उनका कहना है कि immigration को फास्ट कीजिए, लेकिन लीगल प्रक्रिया के माध्यम से करवाइए और जिसको मन किया उसको एंट्री मत दीजिए। स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स के लोग जो आपकी अर्थव्यवस्था में सच में मजबूती दे सकते हैं, आपके कल्चर को मजबूत कर सकते हैं, उन्हीं को एंट्री दीजिए। दोस्तों उसी पर इंडियन इमिग्रेंट्स इतने सारे जिसमें दिखाए गए उस वीडियो में, इस पर Elon Musk ने कहा कि देखिए इनकी गलती नहीं है, जो फाइनेंशियल इंसेंटिव्स हम देते हैं California में, New York में, वो इतना मजबूत है कि पृथ्वी के अधिकतम लोग California, New York आना चाहेंगे। दोस्तों अगर आप देखें तो बहुत दुर्गम परिस्थिति से ही गुजरते हैं, इंडिया से निकलते हैं इस्तानबुल के through Central America, South America जाते हैं, तो कुछ अफ्रीका के माध्यम से अगर आप देखें तो सेंट्रल अमेरिका, साउथ अमेरिका जाते हैं। आप देखें दोस्तों तो कुछ इस प्रकार से रास्ता शुरू होता है। एक यहाँ पे मिड लोकेशन होता है, या तो इस्तानबुल होता है या फिर अफ्रीका में कोई देश होता है, और वहां से वो पहुंचते हैं बोलिविया। बोलिविया, पेरू, कोलंबिया, ये सारे देशों में रहते हैं। और इसके बाद दोस्तों ये ऊपर की ओर मूव करते हैं, जिसमें अगर आप देखें तो कोलंबिया के आगे ये अब सेंट्रल अमेरिकाज में एंटर करते हैं। तो इसमें दोस्तों जब पनामा एंटर करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों ये सबसे दुर्गम परिस्थिति होती है, इसको कहते हैं दोस्तों डेरियन गैप। ये जो डेरियन गैप है यहाँ पे अगर आप देखें तो कोलंबो से इमिग्रेंट्स जैसे ही पनामा के इस डेरियन गैप में एंटर करने लगते हैं, यहाँ पे घने जंगल होते हैं, पहाड़ी इलाका है जिसमें लैंडस्लाइड होता रहता है, उसमें ये पैदल चलते हैं। इस घने जंगल में पीने के लिए उपयुक्त पानी नहीं होता, जंगली जानवर होते हैं। इसके सिवा यहाँ पे क्रिमिनल गैंग्स ऑपरेट करते हैं, जो रॉबरी, विमेन के विरुद्ध क्राइम्स कॉमन होता है। ये सारे रिस्क को उठाते हुए ये इमिग्रेंट्स आगे बढ़ते हैं और उसके बाद अगर आप देखें तो पनामा से होते हुए फाइनली मेक्सिको एंटर करते हैं। और इस इलाके में दोस्तों यहाँ पे इनको ऑलरेडी वीजा ऑन अराइवल वगैरह यहाँ पे मिल चुका होता है, कोलंबिया में, पेरू में। और उसके आगे जब ये चलते हुए मेक्सिको जाते हैं तो फिर यूएस जाने के लिए या तो जो फेंसिंग होती है वो काट के पार करना चाहते हैं, या फिर कुछ रियो ग्रैंड रिवर है यहाँ पे दोस्तों जो मेक्सिको और यूएस का बॉर्डर बनाती है, इसको पार करके यूएस एंटर करते हैं। अब दोस्तों ये जो पूरी प्रक्रिया है, ये जो पूरा रूट है, इसी को donkey route कहते हैं। अब दोस्तों donkey route है बड़ा दुर्गम, लोग यहाँ पे जान की बाजी लगा के यूएस एंटर कर रहे हैं तो कुछ तो कारण होगा। Elon Musk का यही कहना है कि हम इतने सारा इंसेंटिव्स इमिग्रेंट्स को दे रहे हैं कि पृथ्वी के अधिकतम लोग बस सपना देखते हैं कि ये सारी चीजें उन्हें मिले तो वो सभी आना चाहेंगे। अगर आप देखें तो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान कहा जा रहा है 70 लाख माइग्रेंट्स ने इलीगली यूएस एंटर किया है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो ये अलग-अलग प्रकार का इंसेंटिव्स यूएस का प्रशासन देता है, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग प्रकार का बेनिफिट होता है। कोई राज्य होते हैं जो हाउसिंग के लिए 2 महीने के लिए घर दे देते हैं इलीगल इमिग्रेंट्स को, तो कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जो 6 महीने के लिए दे देते हैं।
इतना ही नहीं दोस्तों, New York जैसे राज्य हैं जहां पे प्रीपेड डेबिट कार्ड दिया जाता है कि ये लीजिए घर के खर्चे के लिए साढ़े तीन सौ डॉलर हर वीक आपके अकाउंट में डाला जाएगा, जाइए वहां पे जाके खर्चा कीजिए। कुछ राज्यों में तो हजार डॉलर फैमिली पीछे दे दिया जाता है। दोस्तों हेल्थ कवरेज मिलती है। इसके सिवा New York में तो आप यूएस दर्शन में किसी और राज्य में भी जाइए घूमने के लिए, इसके लिए वन वे प्लेन टिकट दिया जाता है। यहाँ पे दोस्तों ये जो इमिग्रेंट्स हैं इनको इतना सारा लीगल कॉस्ट होगा यूएस में रहने के लिए, तो वो यूएस में रह पाए इसके लिए जो लीगल कॉस्ट हो रहा है इसके लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाता है, लीगल एड्स दिए जाते हैं कि आप यूएस में बने रहें, आप असाइलम आपको यूएस में ही मिल जाए, आपको और कहीं जाने की आवश्यकता ना हो। तो दोस्तों Elon Musk का कहना है कि इतने सारे बेनिफिट्स हैं, ये कुछ स्टेट्स दे रहे हैं, इसके सिवा सेंटर भी देता है, तो क्यों कोई जाना चाहेगा यूएस छोड़ के और कहीं। अब सवाल उठता है आखिरकार अमेरिकन स्टेट्स क्यों अपनी डेमोग्राफी इस प्रकार से बदलना चाह रहे हैं? ये इंसेंटिव्स देना एक प्रकार से अपनी डेमोग्राफी को बदलने के लिए बुलावा देना हुआ, वो भी इलीगल माइग्रेंट्स के द्वारा। तो कुछ तो कारण होगा। कारण बड़ा सरल है, वोट बैंक पॉलिटिक्स। अगर आप देखें तो यूएस में, जैसे हमारे यहाँ आज अगर आप वोट डालने जाते हैं तो आपको वोटर आईडी कार्ड लेके जाना पड़ता है, कोई भी मुंह उठा के वोट नहीं दे सकता, इलेक्टोरल रोल में नाम होना चाहिए, वोटर आईडी कार्ड दिखाना पड़ता है। यूएस में दोस्तों वोटर आईडी कार्ड दिखाने दिखाना अगर आप देखें तो कुछ ही राज्यों में आवश्यक है। अगर आप देखें इसमें जितने भी राज्य आप इन ग्रे कलर में देख रहे हैं, इन राज्यों में वोटर आईडी कार्ड दिखाना ही नहीं होता। जैसे California हो गया, जैसे वॉशिंगटन स्टेट हो गया, इन सब में अगर आप देखें तो इन सब में कहीं कोई आपको कार्ड वगैरह नहीं दिखाना। California हो गया, New York हो गया, इन सब में कोई आवश्यकता नहीं है। New York स्टेट हो गया, यहाँ पे तो कोई ज़रूरत नहीं है। नतीजा क्या होता है? इलीगल इमिग्रेंट को सरकार शरण देती है कि आप यहाँ पर रहिए, लेकिन हमारा एक काम करना होगा। वो क्या है? जब चुनाव का समय आएगा तो बटन दबाना, खैर बटन तो नहीं, जो भी है, हमें वोट देना पड़ेगा। और ये आपके भी हित में, क्योंकि और कोई सरकार आ गई तो सबसे पहले आपको निकालेगी। तो ये जो फियर है, जो कई लोग कहते हैं भारत में भी कुछ राज्यों में है, कुछ वैसा ही vote bank politics with fear with incentives खेला जा रहा है, जिस वजह से इतने सारे इलीगल इमिग्रेंट्स इन राज्यों में जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ के राज्य बुलावा दे रहे हैं कि आप आइए यहाँ पे। आप देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे कितने सारे राज्य हैं जहाँ पे कोई वोटर आईडी चाहिए ही नहीं, कोई वोटर आईडी नहीं, सीधा जाइए वोट दे के आइए। बाकी कुछ राज्य हैं जहां पे नीले रंग में आप देख रहे हैं, जहां पे रिक्वेस्ट किया जाएगा, हाँ चलिए दिखा दीजिए, दिखाएं तो अच्छा है। कुछ ही राज्य हैं जो आपको ऑरेंज कलर में दिख रहे हैं जहां फोटो आईडी की रिक्वायरमेंट है। बाकी कुछ राज्य हैं जहां पे पीले रंग में जो दिख रहे हैं, कोई भी आईडी दिखा दीजिए, है ना, अपना यूनिवर्सिटी का कार्ड दिखा दीजिए, कुछ भी दिखा दीजिए। और ये जो शेडेड है ना दोस्तों, ये बता रहा है कि इनमें तो 2020 के बाद जाके ऐसे लॉज बनाए गए हैं। उसके पहले यहाँ भी जिसको मर्जी उसको वोट देने का अधिकार था। तो अब सवाल यहाँ पर उठा जा रहा है, Elon Musk ने भी खुद पूछा है कि आखिरकार ऐसा क्यों है? दुनिया के बाकी डेमोक्रेसीज में वोट देने के पहले वोटर आईडी चाहिए होता है, यूएस में क्यों नहीं? क्या ये इलेक्शन फ्री एंड फेयर है? तो दोस्तों कारण बड़ा सरल है, वोट बैंक पॉलिटिक्स है। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, लाइक जरूर कीजिएगा। इसके सिवा मत भूलिए मेरा करंट अफेयर्स का कोर्स है जिसमें हफ्ते भर का करंट अफेयर्स आपको हम केवल दो दिन में कवर करके दे रहे हैं। पूर्ण रूप से प्रीलिम्स भी मेंस भी कवर किया जाएगा, आप निश्चिंत होकर जुड़ सकते हैं। हफ्ते भर का करंट अफेयर्स, फिर वो मेंस के पर्सपेक्टिव, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव यहाँ पे कवर हो जाएगा। तो जल्दी से जाएं, जाके जुड़ें। इसके सिवा अभ्यर्थी से अधिकारी तक का सफर आसान हो रहा है चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। दोस्तों आपके लिए हम इंडिया का बेस्ट कोर्स लेकर के आए, complete G S, complete C SAT, complete test series, prelims का भी टेस्ट सीरीज, मेंस का टेस्ट सीरीज विद इवैल्यूएशन मिल रहा है, सारे बैचेस का एक्सेस भी मिल रहा है। आप निश्चिंत होके जुड़ जाइए। Use the code K C ten for maximum discount. इसके सिवा आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हम अलग-अलग बैचेस भी स्टार्ट किए हैं। सात सितंबर को मिशन बैच स्टार्ट हुआ है, तो अभी आप जुड़ जाइए, आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। आपके लिए कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मटेरियल है, आंसर राइटिंग है, वन ऑन वन मेंटरशिप है, सब कुछ यहाँ मिल रहा है। तो जल्दी से जाएं, जाके जुड़े। बाकी अन्य बैचेस भी हैं जो स्टार्ट हो चुके हैं। इसके सिवा सितंबर में हमारा ऑप्शनल बैचेस भी स्टार्ट हो रहा है, तो जल्दी से आइए, जुड़ जाइए। तेईस सितंबर को बहुत सारे ऑप्शनल कोर्स स्टार्ट होने वाले हैं, सोशियोलॉजी, हिस्ट्री, पब एड। तो जल्दी से जाएं, जाके जुड़ें। Use the code K C one zero.